नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आद्या और स्वागत है आप सभी का सिविल्स डेली के daily current affair analysis programme में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला और देखते हैं कि क्या है आज के खबरों में, आज की सुर्खियों में खास हमारे एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से। हमारी सबसे पहली जो हेडलाइन है वो बात करती है about a very important constitutional post and that is governor Stalin, जो कि हमारे तमिलनाडु के सीएम हैं बेसिकली एम के स्टालिन, उनका एक स्टेटमेंट आया है कि governor has failed in constitutional duty. ठीक है, अपने आप में Governor साहब पर जो है एक बहुत बड़ा एलिगेशन लगाया गया है और कहा गया है कि वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटीज नहीं निभा पाए हैं। ऐसा स्टेटमेंट है एम के स्टालिन का, उन्होंने अक्यूज किया है बेसिकली। और क्यों अक्यूज किया है उन्हें? क्योंकि ये सब कुछ है in regards of the failure in performing the duty vested with him by the constitution while taking decision, और we can say while deciding on the bill adopted in state assembly in September last. And that bill किस चीज पर था, जरा फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि वो कौन सा बिल था जिस पर कि हम आज बात कर रहे हैं। अभी हम जब करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, बट let's see कि आपकी कंसाइंस कितनी एक्टिव है, राइट। देखिए, मैं बीच बीच में आपसे इसीलिए क्वेश्चंस पूछती रहती हूँ सो that आप भी इंटरेक्ट करते रहो, राइट, और उससे आपको भी जो है एक कनेक्टेडनेस जो है पता चलेगी और आपका जो ब्रेन है वो बहुत प्रॉम्प्ट होगा वाइल आंसरिंग दी क्वेश्चंस। ठीक है, और एग्जाम्स में कई बार ऐसा होता है कि पढ़ा हुआ सब कुछ ही नहीं आता, बट यूपीएससी में हमने कभी कुछ चर्चा की हो, बात किया हो, या कभी किसी आ, किसी और से आपने कुछ डिस्कस किया और वहाँ से कई बार क्वेश्चंस फंस जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए हम कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस करते रहें। तो देखिए, तमिलनाडु के सीएम ने Governor को अक्यूज़ किया है और कहा है कि जब बात आई बिल अडॉप्ट करने की डिसीजन पर, जो कि लेजिस्लेटिव असेंबली में होना था, और वो बिल था against the NEET exam. NEET exam यानी national eligibility cum entrance test, right. तो उसके बेसिस पर जो है उन्होंने कहा कि Governor जो है वो फेल किए हैं, उन्होंने अपनी ड्यूटी ढंग से नहीं निभाई है। क्यों? क्योंकि Governor ने वो बिल जो है वो रिटर्न कर दिया था to the assembly speaker instead of forwarding it directly to for the presidential assent. आपको पता होगा कि जब भी बिल, कोई बिल पास होता है तो उसका यही होता है कि वो पहले आ, सारी प्रक्रियाओं से होते हुए या तो प्रेसिडेंट, अगर हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो वो प्रेसिडेंट के पास जाता है, अगर वो स्टेट गवर्नमेंट की बात की जा रही है तो वो Governor के पास जाता है। ठीक है, और Governor कई केसेस में उसे आगे प्रेसिडेंट के असेंट के लिए भेजते हैं। ठीक है, तो ये बिल Governor ने वापस कर दिया, जो कि उनका राइट होता है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन कि भाई इसको ले जाओ, इसको फिर से आप कंसीडर करो, ये मैं नहीं भेज रहा आगे, ठीक। तो ये इशू हुआ था, इसको और समझते हैं। तो देखिए आज का जो हमारा सबसे अहम मुद्दा है इस पूरी न्यूज़ से निकल कर जो आता है वो है upon the legislative powers of governor. एक Governor की लेजिस्लेटिव पावर्स क्या होती हैं उसके आधार पर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पूरी संभावना है कि Prelims में और मेंस में दोनों में ही ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, क्योंकि Governor का रोल इस पूरे एक डेढ़ साल में जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। चाहे आप जितने भी जो हमारे स्टेट्स हैं, हर स्टेट में Governor का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है भारत में, ठीक है। और कुछ ना कुछ गतिविधियां जो हैं पूरे एक से डेढ़ साल के अंतराल में होती आई हैं। तो देखिए सबसे पहला जो हम बात करेंगे इनके Governor के पावर्स को लेकर के, उसमें है Governor के समन को, ठीक है। Governor जो है वो समन करते हैं session of both the houses of the state legislature, ठीक है। और जरा मुझे बताइए कि प्रेसिडेंट कौन सा समन करता है, क्या प्रेसिडेंट करता भी है या नहीं, ठीक है। Which session does president summons, ठीक है, ये आपको मुझे बताना है और कहाँ होता है वो सेशन ये बताना है, ठीक है। तो Governor का हमने देखा कि स्टेट लेजिस्लेचर के केस में दोनों ही हाउसेस को वो समन करता है और उसे प्रोरोग भी करता है। Governor के पास ये पावर होती है कि वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर सके, ठीक है। दूसरी चीज ये कि जो ये पावर्स है ये फॉर्मल होती हैं और Governor उसे अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकता है on the advice of council of ministers headed by the chief minister of the state. और तीसरी चीज कि Governor जो है वो एड्रेस करता है the first session of the state legislature after the general elections in the state, ठीक है। तो ये भी एक मुद्दा इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो लेजिस्लेटिव पावर का इशू आता है वो है अपॉइंटमेंट टू दी लेजिस्लेचर्स। अब देखिए जो वन सिक्स्थ मेंबर्स होते हैं ना आपके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के, ठीक है, उनकी अपॉइंटमेंट, ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं लेजिस्लेटिव काउंसिल के, ठीक है, गलती से मेरे मुंह से निकल गया। सो, जो वन सिक्स मेंबर्स हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के वो अपॉइंट किए जाते हैं Governor के द्वारा जब भी देयर इज बाईकैमरल लेजिस्लेचर। दूसरी चीज वो नॉमिनेट करते हैं एक मेंबर को in the legislative assembly from the Anglo Indian community, ठीक है। अच्छा एक चीज और यहां मुझे बताइए आप कि क्या प्रेसिडेंट भी, okay, whether president also appoint someone और nominates, not appoint but nominate, whether president also nominates anyone from Anglo Indian community? ये आपसे जरा मेरा क्वेश्चन है, इसको बताइए कि क्या प्रेसिडेंट भी नॉमिनेट करते हैं और अगर करते हैं तो कितने मेंबर्स करते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से। दूसरी चीज, Governor जो है वो एम्पावर्ड होता है to disqualify a member of the state legislature when, जब इलेक्शन जो है, इलेक्शन कमीशन जो है वो रिकमेंड करता है कि this legislature is no longer complying the provisions of article 191, ठीक है। तो यहाँ पर पावर होती है 192 के तहत पावर होती है, 191 में जो प्रोविजंस है उसके द्वारा अगर कोई कंप्लाई ना करे तो उसे डिस्क्वालीफाई करने की, ठीक है। ये भी क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पावर है वो है about the passage of the bill. जितने भी बिल्स होते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के, वो लॉ बनने से पहले, वो पास होने से पहले Governor के पास जाते हैं उसके असेंट के लिए। इस केस में Governor के पास कुछ पावर्स होती हैं। सबसे पहले तो वो क्या कर सकता है, वो सिंपली असेंट दे दे उस बिल को और पास कर दे, राइट। दूसरी चीज, वो उसको विदहोल्ड करके रख लेगा, उसका असेंट क्या है वो विदहोल्ड करके रख सकता है। तीसरी चीज, वो बिल को लेजिस्लेचर को रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज सकता है, लेकिन अगर वो बिल मनी बिल है तो वो ऐसा नहीं कर सकता, ठीक है। चौथी चीज, अगर जो कि बिल रीपास किया गया लेजिस्लेचर द्वारा बिना किसी अमेंडमेंट के, तो Governor को उस पर असेंट देना होगा, ठीक है। और पांचवा जो कंडीशन होता है वो ये होता है कि जो रिजर्व किया गया है बिल वो आगे प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए रिजर्व कर सकता है, ठीक है। एक तो होता है कि भाई असेंट कर दो, या होता है कि आप असेंट के लिए प्रेसिडेंट के पास भेज दो। यहाँ पर कंडीशन है कि उसने जो है प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए रिजर्व करे कि नहीं अभी नहीं मैं इसको पास करूंगा, let's send it to the president, एक बार वो अपना असेंट देंगे तो ही ये पास होगा, मुझे उनसे बातचीत करनी है, ठीक है। इस केस को ले सकते हैं। या फिर जो अगला मुद्दा है हमारा, ये जो थी ये पांच पावर्स थी Governor की बिल को लेकर के, ठीक है। जब आप इसको समझिएगा तो मैं आपको एक चीज बताती हूँ यहाँ पे, देखो हमेशा ना कंबाइंड स्टडीज करनी चाहिए। जब आप Governor पढ़ रहे हो ना उसी के साथ प्रेसिडेंट रिवाइज करते जाओ, जब प्राइम मिनिस्टर पढ़ रहे हो तो उसके साथ सीएम रिवाइज करते जाओ, ठीक है। जब हाई कोर्ट पढ़ रहे हो तो उसी के साथ सुप्रीम कोर्ट रिवाइज करते जाओ, बहुत माइनर डिफरेंस होता है, ठीक है। तो ये आपको करना है, इसको रिवाइज करते टाइम आपको इसके साथ साथ प्रेसिडेंट की जो बिल से रिलेटेड पावर है या लेजिस्लेटिव पावर्स हैं वो भी आपको देखनी है, ठीक। नेक्स्ट है हमारा ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। भाई Governor के पास भी है ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर यहाँ पर।
यहाँ क्या होता है कि जो स्टेट लेजिस्लेचर है, जब स्टेट लेजिस्लेचर में सेशंस न हो रहे हों, ठीक है, जब स्टेट लेजिस्लेचर सेशन नहीं कंडक्ट कर रहा हो, उस टाइम पे Governor जो है वो कंसीडर अगर करेगा कि नहीं भाई कोई लॉ बनना चाहिए, तो वो प्रोमलगेट कर सकता है कोई भी ऑर्डिनेंस को। ये ऑर्डिनेंस जो है ये सबमिट किए जाते हैं स्टेट लेजिस्लेचर में उसके बिल्कुल नेक्स्ट सेशन के लिए, ठीक है, और वो वैलिड रहते हैं for not more than six weeks from the date the state legislature is reconvened unless approved by it earlier, ठीक है। तो ये सिक्स वीक वाला जो मुद्दा ये इंपॉर्टेंट रखना, इसको एग्जाम में फोर वीक्स करके आपको कंफ्यूज करता है, ठीक है। और इसके अलावा एक दो चीजें और हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आर्टिकल 165 और 177 में Governor, इन दोनों आर्टिकल्स के तहत Governor जो है वो आपके एडवोकेट जर्नल को जो है, जनरल को जो है बोल सकता है या पूछ सकता है उनसे to attend the proceedings of both the houses of the state legislature, और उन्हें रिपोर्ट भी कर सकता है अपॉन एनी अनलॉफुल फंक्शनिंग अगर वहां पर उसे कुछ दिखती हैं तो। तो देखा जाए तो Governor के पास अच्छे खासे पावर्स हैं। एक क्वेश्चन है यहाँ पर मेरा आपसे कि आपको क्या लगता है ज्यादा पावर्स किसके पास हैं? प्रेसिडेंट के पास, ठीक, प्रेसिडेंट वर्सेस Governor कर लीजिए, ठीक है। इस पर इनकी जो पावर्स है ना, इस पर एक छोटा सा अगर हो सके तो आंसर लिख करके मुझे सबमिट करिए, मैं रिव्यू जरूर करना चाहूंगी आपका आंसर कि प्रेसिडेंट ज्यादा पावरफुल है या Governor, किसकी पावर्स कितनी पावरफुल है, ये आपको मुझे लिखकर बताना है। मैक्सिमम वर्ड लिमिट 200 की है, कोशिश करना कम से कम रखो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगली न्यूज हमारी जो है आज के न्यूज़पेपर में, that was about a wetland that is named as Basai wetlands, और ये कहाँ है? ये लोकेटेड है गुरुग्राम में, ठीक है। और कहा जा रहा है कि एनवायरमेंटलिस्ट जो है या बर्ड बर्डर्स सीक जो है वो जो है बेसिकली इस वेटलैंड की प्रोटेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं जो कि गुरुग्राम में है। उनका कहना है कि ये जो आपका वेटलैंड है इसकी साइज जो है वो श्रंक होती जा रही है, कम होती जा रही है, ठीक है, जो इसकी ओरिजिनल साइज थी उससे। तो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर है Basai Wetland क्या है, कहाँ लोकेटेड है, ये सारी चीजें समझना। तो देखिए Basai Wetland जो है, जैसे मैंने बताया आपको कि गुरुग्राम में है, उसकी साइज छोटी हो रही है जो कि उसकी ओरिजिनल साइज थी उससे कंपेयर करें तो। और इसका जो लोकेशन है वो एग्जैक्ट है बसई विलेज में।
ठीक है। और इसे जो है रिच फ्लोरा और फौना का कॉम्बिनेशन ऑफ वाटर बॉडी माना जाता है, ठीक है। ये लाई करता है on the palaeo channel of the Sahibi river. किस रिवर पर? सहीबी रिवर पर। तो रिवर का नाम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो देख लेना। सहीबी रिवर यमुना की ट्रिब्यूटरी है बेसिकली, जो कि ओरिजिनेट होती है हमारी अरावली हिल्स में, ठीक है, Aravalli ranges in the Rajasthan, और फ्लो करती है इन पूरे रीजन से। सिग्निफिकेंस क्या है बसई का? तो देखिए उसे रिकॉग्नाइज किया गया था as one of the most important India's important bird and biodiversity area, जो कि ग्लोबल कंजर्वेशन के नज़रिए से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ ये कि जो इसका सपोर्ट है पॉपुलेशन को, इसलिए भी है क्योंकि बहुत सारे एंडेंजर्ड, वल्नरेबल और थ्रेटेंड बर्ड स्पीसीज जो है वो यहाँ पाए जाते हैं। तीसरा पॉइंट है कि ये रिकॉग्नाइज किया गया है ग्लोबल वर्ल्ड लेवल पर एज इम्पॉर्टेंट बर्ड एरिया, किसके द्वारा? बर्ड लाइफ इंटरनेशनल हाउसिंग द्वारा। और ऐसा माना जाता है कि 20,000 बर्ड्स जो हैं, जिनकी कि 280 स्पीसीज, दो two hundred and eighty types of species जो हैं इंक्लूडिंग माइग्रेटरी बर्ड्स और एंडेंजर्ड बर्ड्स यहाँ पर पाई जाती है। सच अ वास्ट नंबर, ठीक है। और हालांकि इसे एक प्रोटेक्टेड वेटलैंड जो है वो डिक्लेयर नहीं किया है अभी तक गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने, in spite of so much of importance, ठीक है। तो इसीलिए लोग इसकी प्रोटेक्शन की मांग उठा रहे हैं, ठीक। थ्रेट जो है इस वेटलैंड को वो ये है कि जहाँ जिस रेट से, जिस ये कह सकते हैं आपकी जिस स्पीड से सिटीज़ के एक्सपेंशन हो रहे हैं भविष्य को देखते हुए, जो वेटलैंड है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है और कहीं ना कहीं डिसअपियर होता जा रहा है, ठीक है। और मॉडर्न हाउसिंग जो है, कंस्ट्रक्शंस जो है बेसिकली, और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट्स जो आप देख रहे हैं, उसके साथ साथ जो है इनको बहुत बड़ा खतरा है। क्यों? क्योंकि जैसे वो एरियाज बढ़ाए जाएंगे, जैसे नई नई डेवलपमेंट्स की जाएंगी, नई रोड्स बन रहे हैं, हाईवेज बन रहे हैं, बिल्डिंग्स बन रही हैं, इनका एरिया ऑब्वियसली कम होता जाएगा, तो ये इनको थ्रेट है। तीसरी चीज़ जो अपकमिंग एक्सप्रेस वे है यहाँ पर, वो कहीं ना कहीं कट करता है और इस एरिया में, और मेजरली इम्पैक्ट भी करता है जो फ्लाईवेज हैं इस एरिया के, या थाउजेंड्स ऑफ जो आप कह लो कि जो माइग्रेटरी बर्ड्स यूरोप से सेंट्रल एशिया में आती हैं, कहीं ना कहीं उन्हें ज़रूर डिस्टर्ब करेगा हमारा अपकमिंग एक्सप्रेसवेज जो हैं, ठीक है। तो ये दो मुद्दे बहुत मेजर थ्रेट हैं Basai Wetland के लिए। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ हमारी अनदर वेरी इंपॉर्टेंट बिल को लेकर है, जिसका नाम है Population Control Bill, ठीक है। और मांग उठाई गई है कि removal of penal clauses from population control bill should be there. जो पीनलाइज करने की बात की जा रही है उसको हटाया जाना चाहिए, ठीक है। राज्यसभा में डिस्कशन हुआ एक प्राइवेट मेंबर बिल का, on the population regulation को लेकर के, ठीक है। ये बिल सबसे पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था 2019 में, ठीक है। ये एक प्राइवेट मेंबर बिल है जिसको प्रपोज किया था जिस व्यक्ति का नाम है राकेश सिन्हा। क्या नाम है? राकेश सिन्हा। याद रखिएगा क्योंकि प्राइवेट मेंबर बिल है और थोड़ा सा अलग होगा, ठीक है। जो पर्पज है इस बिल का वो था to control the population growth of India, और प्रपोज्ड बिल जो है इसको साइन किया गया था 125 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट द्वारा, और अभी भी ये पेंडिंग है, ये अभी लॉ नहीं बना है। ओके, ऐसा कहते हैं कि ये जो बिल होगा ये अमेंड करेगा Article 47A को, और वो प्रपोज करता है दो चीजें। पहला कि जो स्टेट है वो प्रमोट करता है स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को by offering incentives in taxes, employment, education etcetera, और स्टेट को जो है विड्रॉ करना चाहिए एवरी कंसेशन को फ्रॉम, और जो है डिप्राइव भी करना चाहिए हर प्रकार के इंसेंटिव्स को उन लोगों को जो कि अडहेयर नहीं करते हैं स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को, छोटे पारिवारिक नॉर्म्स को जो लोग नहीं फॉलो कर रहे हैं उन्हें हर प्रकार के इंसेंटिव से वंचित कर देना चाहिए, ठीक है। कुछ की प्रोविजंस हैं जिनमें पेनल्टीज आती हैं। सबसे पहले 2019 का जो ये बिल है हमारा, ये बात करता है कि भाई कुछ पेनल्टीज होनी चाहिए उन कपल्स के लिए जो कि Two child policy नहीं अपना रहे हैं, ठीक है। और उन पेनल्टीज में हो सकता है जैसे कि उन्हें डिबार्ड कर दिया जाए इलेक्शन कंटेस्ट करने से, या उन्हें गवर्नमेंट जॉब्स के लिए इनएलिजिबल कर दिया जाए। Two child policy क्या है? तो 2020 में एक बिल प्रपोज हुआ जिसको कि Two child policy के नाम से जाना जाता है। ये कि हर कपल के पास दो बच्चे होने चाहिए, दो से अधिक नहीं होने चाहिए। इंसेंटिवाइजिंग अडॉप्शन, ठीक है, ये बिल कहीं ना कहीं जो अडॉप्शन है उसे भी इंसेंटिवाइज करता है। वो कहता है कि it's incentivize adoption through various measures, जैसे कि एजुकेशनल बेनिफिट्स हो गए, टैक्सेशन कट्स हो गए, होम लोन्स हो गए, फ्री हेल्थ केयर हो गए, ये सारी चीजें हो गई। और लास्ट है हमारा बर्थ स्पेसिंग। ये ये भी प्रपोज करता है कि एक हेल्दी बर्थ स्पेसिंग जो है होनी चाहिए, ऐसा एक मेजर आना चाहिए जिससे कि जो अवेलेबिलिटी है, एक्सेसिबिलिटी है या अफोर्डेबिलिटी है of qualitative reproductive health services वो लागू हो सके, वो लोगों में आ सके, ठीक है। आगे चलते हैं, इश्यूज क्या है पीनल प्रोविजंस को लेकर, तो वो समझते हैं। सबसे पहला एलिनेशन, अगर कोई फैमिली पीनलाइज हो रही है for more than two children, तो जो थर्ड चाइल्ड है वो उसके मन में एक एलिनेटेड, एक अनवांटेड चाइल्ड होने की फीलिंग आएगी, जो कि बिल्कुल सही है। दूसरी चीज, बार ऑन वुमेन होगा, जो बिगेस्ट विक्टिम होंगे जो लोग इस बिल के वो होंगी women, irrespective of any religion with like whether they are Hindus, Muslims या जो भी, ठीक है, क्योंकि उन्हें डीबार्ड किया जाएगा पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के तहत। तीसरी चीज, सिलेक्टिव अबॉर्शंस बहुत ज्यादा होने लग जाएंगे, ठीक है, क्योंकि दो ही बच्चे आपको रखने हैं, राइट, तो उस केस में आप आ, क्या करते हो कि लाइक ये होगा कि आ, या तो सब लोग जो है मोस्टली मेल चाइल्ड के उसमें आ जाएंगे, राइट, एंटी फीमेल चाइल्ड की फीलिंग जागृत हो जाएगी। तो उस केस में जो है फिर ये होगा कि आ, क्यों रखने हैं, मतलब दो बच्चों के लिए आपको रिपीटेडली बहुत सारे अबॉर्शंस लोग करवाने लग जाएंगे, जो कि गलत होगा, ठीक है। वॉयलेशन ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी होगी, वॉयलेशन ऑफ इंडिविजुअल प्राइवेसी भी होगी और रीमैरिज इश्यूज बार बार आएंगे। क्यों? क्योंकि जो डिवोर्स पर्सन होंगे जिनके पास दो चिल्ड्रन हैं विद प्रायर पार्टनर, वो अपने दूसरे पार्टनर के साथ फिर बच्चे आगे नहीं रख पाएंगे, नेक्स्ट स्पाउस जो होगा। तो यहाँ पर रीमैरिज का इशू आएगा और रीमैरिज की जो सिचुएशन शुरू की गई थी कि भाई दोबारा मैरिज का अधिकार हो, शादी का, विवाह का अधिकार हो, वो जो है एक बड़ा मुद्दा बन जाएगा। फिर वापस से कहीं ना कहीं सोसाइटी में जो है वो इश्यूज आने लगेंगे। क्या ज़रूरत है ऐसी पॉलिसीज़ की? यहाँ मुद्दा यही उठता है कि भाई अगर इतने इश्यूज हैं तो आखिर क्या ज़रूरत है। तो देखिए इंडिया जो है, इंडिया में लैंड अवेलेबिलिटी 1.2 हेक्टेयर है पर पर्सन, ठीक है, और जो रिसोर्सेज हैं वो हैं 0.43 के हिसाब से केवल। तो अगर हम देखें तो उस हिसाब से जो भार पड़ रहा है, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है और हम इकोलॉजी के डेटर हो जा रहे हैं, ठीक है। और अगर इस तरीके से हम रहेंगे तो जो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट है बेसिकली जो हम यूज़ करते हैं, उनके बीच का जो गैप है वो रीजनरेशन के लिए ऑलमोस्ट 187% तक बढ़ जाएगा। और अगर इसी रेट से वो अगले 30 साल तक हम कंटिन्यू करते रहे तो जो रिसोर्सेज है, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, वो एग्जॉस्ट हो जाएंगी और लोगों के पास कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। तो ये इतना मुद्दा जो है ये बहुत अहम है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जो है देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बिल है। यहाँ पर आपसे मेरे लिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि आपको क्या लगता है कि क्या ये बिल सही है, और सही है तो जो इसके पीनल प्रोविजंस है उनसे आप कितनी ज़्यादा तरीके से सहमत हैं, और क्या आप सजेस्ट करेंगे कि यही होने चाहिए या कुछ और पीनल प्रोविजंस होने चाहिए, ठीक है। वे फॉरवर्ड्स आप क्या सजेस्ट करोगे, प्लीज लिखकर हमें बताओ, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं ऐसे टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आने की जिसमें आपका पर्सपेक्टिव पूछा जाए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज हमारी जो है वो अगेन इंडिया के ऊपर ही है कि इंडिया जो है वो कहीं ना कहीं उसका जो ये कह सकते हैं जो उसकी छवि है वो रिस्क पर है। कैसे इंडिया जो है वो रन कर रही है risk of being excluded from a proposal जिसे इंडिया ने खुद को ऑथर किया था WTO negotiations round में, ठीक है, जो कि हेल्ड हुआ था 2020 में, और वो था टेम्पररी वेव का। क्या temporary waive? Temporary waive of intellectual property rights, जिसे हेल्ड करा जाता है प्राइमरीली वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा on vaccines, therapeutics and diagnostics for COVID nineteen. Case क्या है? केस ये है कि इंडिया और चाइना जो कि दो मेजर ग्लोबल सप्लायर्स हैं मेडिसिन के, ठीक है, और इन्हें जो है एक्सक्लूड करने की बात की जा रही है। एक स्मॉल ग्रुप है WTO मेंबर्स का जो ये डिस्कस कर रहा है, जिनके सजेशंस आ रहे हैं कि भाई ड्रग मैन्युफैक्चरर्स फ्रॉम इंडिया और चाइना को प्रोस्पेक्टिव वेवर्स ऑफ आईपीआर ऑब्लिगेशन से uh, रखा जाए, ठीक है, ये मुद्दा उठ रहा है। आईपीआर ऑब्लिगेशन जो है वो रिजल्ट है अपने आप में TRIPS Agreement के, जो कि WTO मेंबर्स ने जो है मिलकर के कमिट किया था ऑफ टू अपहोल्ड इट, ठीक है। आगे चलते हैं, थोड़ा और समझते हैं कि भाई ये अग्रीमेंट ऑन TRIPS क्या है। तो देखिए जो अग्रीमेंट ऑन TRIPS है ये एक इंटरनेशनल लीगल अग्रीमेंट है between all the member nations of the world. अब अगर एग्जाम में या क्वेश्चन में आपको ऑल दिखेगा तो प्लीज इसको एक्सट्रीम मत मानना, क्योंकि ये ही है अब TRIPS जो है वो है अग्रीमेंट बिटवीन जितने भी मेंबर्स हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के, उनके साथ। ये एस्टैब्लिश करता है मिनिमम स्टैंडर्ड्स जिनसे रेगुलेशन किया जाता है नेशनल गवर्नमेंट्स का different different forms of IP यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के आप, ठीक है। और ये जो है अप्लाई भी करते हैं WTO मेंबर नेशंस को। TRIPS को नेगोशिएट किया गया था at the Uruguay round of general agreement on tariffs, GATT जिसको बोला जाता है, 1989 और 1919 के बीच में, और इसे एडमिनिस्टर करता है WTO। ये इंट्रोड्यूस किया गया था इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ के लिए, जिससे कि मल्टीलेटरल ट्रेडिंग सिस्टम जो है वो पहली बार सामने आया और रिमेन एंड न सिर्फ वो आया बल्कि कॉम्प्रिहेंसिव मल्टीलेटरल अग्रीमेंट जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पर भी लागू किया गया, ठीक है। की प्रोविजंस की बात करें कि मुख्य मुख्य मुद्दे क्या हैं TRIPS के, तो देखिए TRIPS रिक्वायर करता है कि जो उसके मेंबर स्टेट्स हैं वो एक स्ट्रांग प्रोटेक्शन दें फॉर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, ठीक है। वो ये भी देखता है कि how to provide copyright rights, ठीक है, covering authors and other copyright holders, जिससे कि होल्डर्स और उनसे रिलेटेड राइट्स जो हैं वो इंटैक्ट रह सकें, नेमली परफॉर्मर्स जैसे हो गए, परफॉर्मर्स के राइट्स हो गए, साउंड रिकॉर्डिंग के प्रोड्यूसर्स हो गए, ब्रॉडकास्टिंग ऑर्गेनाइजेशंस हो गए, इन लोगों के जो राइट्स हैं वो इंटैक्ट रह सकें, ठीक है। ये जीआई के लिए भी प्रोवाइड करता है, जीआई यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के लिए in the area of industrial designs, integrated circuit layout design, patent new plant, इन सारी चीजों में। और इतना ही नहीं, स्पेसिफाई भी करता है एनफोर्समेंट प्रोसीजर्स को, रेमेडीज को और डिस्प्यूट्स रिजोल्यूशन के प्रोसेस को। TRIPS जो है वो मोस्ट फेवर्ड नेशन का क्लॉज भी रखता है, एमएफएन। आपको पता होगा एमएफएन क्या है, फटाफट से मुझे जरा कमेंट करके बताइए कि एमएफएन क्या होता है। ये मैंने आपको करंट अफेयर्स में पढ़ाया है क्योंकि, ठीक है।
और भी कुछ चीज़ें हैं जो TRIPS Agreement के अंतर्गत आती हैं, जैसे कि कॉपीराइट टर्म्स हो गए जिनको जिन्हें कि 50 साल जो है लगभग एक्सटेंड किया जा सके, ठीक है। कंप्यूटर प्रोग्राम्स हो गए, ठीक है, जिन्हें लिटरेरी वर्क्स वगैरह कहा जाता है, वो भी कॉपीराइट के अंडर आते हैं। और पेटेंट्स उन्हें भी दिया जाना चाहिए जिन्हें जिनके इन्वेंशंस होते हैं in the field of technology, ठीक है, और उसे एटलीस्ट ट्वेंटी ईयर्स तक जो है एनफोर्स किया जाना चाहिए। तो ये भी कुछ चीज़ें हैं, एक्स्ट्रा चीज़ें जो कि TRIPS Agreement में दर्ज हैं, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट। इस पूरी न्यूज़ में जो अहम इंपॉर्टेंट मुद्दा है वो यही समझना है कि TRIPS Agreement क्या है और उसके को की प्रोविजंस क्या है और वो किस तरीके से अफेक्ट कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज हमारी एक रेयर इंसेक्ट से रिलेटेड है जिसका नाम है Black Percher या ब्लैक ग्राउंड स्किमर। ये देखी गई है Seshachalam में। अब आपसे मेरा क्वेश्चन है कि Seshachalam कहाँ लोकेटेड है, अगर पता है तो बताइए, नहीं पता तो गूगल करके बताइए क्योंकि लोकेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Where is it located. ये जो स्पीसी है देखिए आईयूसीएन रेड लिस्ट के हिसाब से अगर देखें तो ये ब्लैक ग्राउंड स्किमर जो है उसको लेबल किया गया था 2016 में एज ऑफ लीस्ट कंसर्न। क्यों? क्योंकि ये, इनकी ये जो है एक वाइड वेराइटी में जो है और वाइड नंबर में प्रीवेलेंट है ऑलरेडी सदर्न यूरेशिया और होल ऑफ अफ्रीका में, ठीक है। और ये इंसेक्ट के उसमें आते हैं ये, ठीक है। इनका जो फाइलम है बेसिकली वो कहलाता है ऑर्थोपोडा और क्लास जो है इनकी वो है इंसेक्टा और ऑर्डर है ओडोनाटा, ठीक है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं साइंस एंड टेक के हिसाब से कह लो, एनवायरनमेंट के हिसाब से कह लो, तो प्लीज़ इसको समझ लेना, ठीक है। ये जो इंसेक्ट है इसे देखा गया है now in the forest locations of Karnataka and coastal Andhra Pradesh, ये देखे जाते हैं, ठीक है। लेकिन इस बार जो इनका मेडन अपीयरेंस हुआ इन the Seshachalam ranges वो काफ़ी जो है नोटिस करने वाला था। इसलिए जो हमारे तिरुपति के फोटोग्राफर हैं जिनको कि पहले अवार्ड भी मिला हुआ है, मेरिट सर्टिफिकेट दिया गया जिन्हें रिपब्लिक डे की सेलिब्रेशंस के टाइम पर चित्तूर में, उन्होंने इसको कवर अप किया है, ठीक है। तो कुछ खास नहीं है, इसका नाम इंपॉर्टेंट है, कौन सी क्लास से है और क्या इसका साइंटिफिक नेम है, वो चीज़ें आपको देखनी है। और हाँ, ये क्वेश्चन है मेरा आपसे कि Seshachalam कहाँ लोकेटेड है, कौन सा एरिया आता है, ये ज़रा फटाफट से मुझे बता दीजिए आप लोग, ठीक। चलिए, ये थी आज की कुछ खबरें। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए है हमारा ये, ठीक है। इसको प्लीज सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। Governor हमने पूरा कवर किया है तो आपको उससे ये न्यूज़ निकालनी है, ठीक है। क्वेश्चन जो है उससे रिलेट करना और इसका आंसर मुझे बताना है। यहाँ पर गलती से आ, मुझसे ये मिस्टेक हो गई है, बी बी सी सी, ठीक है। ये है ए का ऑप्शन वन एंड टू, बी का ऑप्शन वन थ्री फोर, सी का टू एंड थ्री और डी का टू एंड फोर, ठीक है। तो इसको सॉल्व जरूर करिएगा।
ये थी हमारी आज की न्यूज़ कवरेज और आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ डेली हैशटैग CDrituals पर। उम्मीद करते हैं कि जितना भी हमने आपको आज समझाया होगा आपको समझ आया होगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखो तो दो बहुत ज़्यादा हैं आज के, एक तो हमारा Population Control Bill वाला और दूसरा है हमारा WTO वाला, ठीक है, TRIPS Agreement को लेकर के। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। एक न्यूज़ और कल आई थी about the demise, sad demise of Lata Mangeshkar, उसको हमने एज सच यहाँ पर कवर अप नहीं किया है, ठीक है, लेकिन हाँ एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है ये हमारे देश में, क्योंकि one of the legends of music she has left us, ठीक है, तो ये एक बहुत दुखद खबर है और हम अपनी विनम्र श्रद्धांजलि भी उन्हें प्रेजेंट करते हैं, उनको उनके लिए रखते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये थी आज की मुख्य खबरें। पढ़िएगा, समझिएगा और अगर कहीं डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा और हाँ, क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करिएगा। और जो दो क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं आंसर राइटिंग के लिए अटेम्प्ट करने को, प्लीज़ उसको अटेम्प्ट करो, क्योंकि आपको सिर्फ Prelims नहीं क्वालिफाई करना है, मेंस का आंसर राइटिंग का भी तरीका देखना है, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat, and yes, do not forget to like, subscribe and share. Thank you so much guys.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Civilsdaily.